स्वास्थ्य मुसीबत की वजह से देश की अर्थव्यवस्था की रफ्तार बेहद ही धीमी हो गई है, जिसकी वजह से कारोबार पर भी असर पड़ा है और इस गंभीर स्थिति को मोदी सरकार संभाल नहीं पा रही है। तभी तो विश्व स्तर पर कारोबार में बढ़ोतरी के नजरिए से भारत पिछड़ता जा रहा है। जी हां, आज आंकड़े ऐसे सामने आए हैं जो देश की चिंता बढ़ा रहे हैं। रिपोर्ट साफ बताती है कि Atmanirbhar Bharat Abhiyan फेल हो गया है।
PM Modi ने जब से देश की सत्ता संभाली है, वो केवल मेक इन इंडिया का ही राग अलाप रहे हैं। अब उनका नया नारा Atmanirbhar Bharat बन गया है, जिसके जरिए वो भारत में कारोबार को बढ़ाने का दावा कर रहे हैं। लेकिन PM Modi के दावे को खोखला साबित कर दिया है वैश्विक सर्वे ने, जिसके आंकड़े साफ बता रहे हैं कि मोदी सरकार का केवल नाम है, लेकिन हकीकत में जमीन पर कुछ काम नहीं है, जिसका नतीजा है कि कारोबार में बढ़ोतरी के नजरिए से भारत एक स्थान नीचे फिसलकर अब दुनिया की पांचवी सबसे आकर्षक अर्थव्यवस्था है, जबकि ब्रिटेन भारत को पीछे छोड़कर चौथे स्थान पर पहुंच गया है। दरअसल कंपनियों के मुख्य सीईओ के वैश्विक सर्वे में अगले 12 महीने के दौरान वृद्धि की संभावनाओं के मामले में अमेरिका को पहले और चीन को दूसरे नंबर पर रखा गया है। परामर्श सेवा कंपनी पीडब्ल्यूसी के 24वें वार्षिक वैश्विक सीईओ सर्वे में भारत सहित 100 देशों के 5050 सीईओ को शामिल किया गया है। सर्वे के मुताबिक 17 प्रतिशत सीईओ की पसंद के साथ जर्मनी ने तीसरे स्थान को बरकरार रखा है, जबकि ब्रिटेन ब्रेग्जिट के बाद 11 प्रतिशत अंक हासिल करने पर चौथे नंबर पर पहुंच गया। भारत इस मामले में 8 प्रतिशत के साथ पांचवें स्थान पर फिसल गया। जापान सबसे बेहतर आर्थिक वृद्धि के तौर पर अपनी रैंकिंग में सुधार कर छठे स्थान पर पहुंच गया। उसने ऑस्ट्रेलिया को पीछे छोड़ दिया। सर्वेक्षण में कहा गया है कि दुनिया भर में छिहत्तर प्रतिशत सीईओ ये मानते हैं कि 2021 में वैश्विक आर्थिक क्षेत्र में सुधार आएगा। अब सीईओ तो आगे बढ़ोतरी की उम्मीद जता रहे हैं, लेकिन मौजूद हालात और आंकड़े बता रहे हैं कि भारत आगे बढ़ने की बजाय पीछे खिसकता जा रहा है। तभी तो वो चौथे से खिसक कर पांचवें पर आ गया। ऐसे में सवाल उठता है कि क्या देश में कारोबार को आगे बढ़ाने के लिए PM Modi का आत्मनिर्भर और मेक इन इंडिया अभियान फेल हो गया? आंकड़े तो यही बयां कर रहे हैं कि देश विकास की गति पर नहीं, गर्त में जा रहा है। db live ki report.